नमश्कार एक बाद फिर्ष सेज स्वागत है आपका जेजेन नीउस की एक और खास ख़बर में Chief Justice of India D.Y. चंदरचूर अपने कई एहम मामलों में सुनाए गए फैसलों के लिए जाने जाते हैं बता देए कि CJI अनुशाशन को भी काफी पसंद करते हैं और जब कोई से तोड़ता है तो खासा नराज भी हो जाते हैं ऐसे में सुप्रीम कोर्ट की कई सुनवाईयों के दोरान CJI चंदरचूर के गुस्से में आते हुए भी लोगों ने रेखा हैं यहां तक कि वो कुछ गलत होने पर वकीलों को भी पटकार लगाने से नहीं चूपते हाली में सुप्रीम कोर्ट में एक मामले की सुनवाई होनी थी जिसमें CJI काफी नरास हो गए उन्होंने देर रात दस बजे भेजे गए एक इमेल पर सवाल उठा दिया बता दें कि अदालती सुनवाईयों पर रिपोर्ट करने वाली वेबसाइट लाइब लॉक के अनुसार पिछले दिनों एक वकील ने सुप्रीम कोर्ट में मेंचन किया कि रात दस बजे मामले को लिस्ट के जाने के लिए इमेल भेजा था जिस पर CJI चंदचूर ने जवाब दिया कि कम से कम CJI को मेल देखने की अनुमती दे इसके बाद उन्होंने नराज होते हुए कहा कि क्या ये मौत की सजा का मामला है या फिर प्रिगनेंसी के टर्मीनेशन का किर्फिया रीसनेबल रहें इस पर वकील ने जवाब दिया कि नहीं जिस पर CJI ने कहा फिर रात दस बजे इमेल भेजना कहा तक जायज है इस पूरे मुद्दे पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अभी के लिए सिर्फ इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें जेजैन नीउस के साथ नमस्कार